दोस्तों नमस्कार, आपके अपने YouTube channel Baatein sahitya ki पर आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत। मित्रों, तुलसीकृत रामचरितमानस के द्वितीय सोपान अयोध्या कांड के पिछले वीडियो में हमने दोहा संख्या अट्ठाईस तक की चर्चा की थी। हमने देखा कि किस प्रकार मंथरा के भड़काने पर कैकेयी कोप भवन में चली जाती है, राजा दशरथ उसे वहां मनाने जाते हैं और इसी प्रक्रिया में वे राम की सौगंध खा लेते हैं और कैकेयी से कहते हैं कि तुम्हें जो चाहिए वो मिलेगा, तुम अपने इस बुरे वेश को त्याग दो और चाहो तो दो के बदले चार वर ले लो, क्योंकि रघुवंशियों की जो रीति है वह हमेशा से यही रही है कि प्राण चले जाएं किंतु बात नहीं जाती है। और इस प्रकार बात पक्की कराकर वह दुर्बुद्धि कैकेयी हंसकर बोली, क्या कि सुनहु प्राण प्रिय भावत जी का, देहु एक बर भरते ही टीका, मागौ दूसर बर कर जोरी, पूर्वहु नाथ मनोरथ मोरी। भावत जी का अर्थात मन को अच्छे लगने वाली बात या मनचाही बात, टीका अर्थात तिलक या राजतिलक, पूर्वहु अर्थात पूरा कीजिए। कैकेयी कहती है कि सुनहु प्राण प्रिय भावत जी का, हे प्राण प्रिय मेरे जी को अच्छे लगने वाली बात सुनिए। क्या देहु एक बर भरते ही टीका, एक वर में तो आप भरत को राज्याभिषेक कीजिए और मागो दूसर बर कर जोरी, पूर्वनाथ मनोरथ मोरी, और दूसरा वर हाथ जोड़कर मांगती हूं, हे नाथ मेरी इस इच्छा को भी आप पूरा कीजिए। तापस वेश विशेष उदासी, चौदह बरिस राम वनवासी, सुन मृदु वचन भूप ही सोकू, शशिकर छुअत विकल जिमि कोकू। तापस अर्थात तपस्वी, उदासी अर्थात वैरागी या त्यागी, शशिकर अर्थात चंद्रमा की किरण और कोकू चकवा। कैकेयी कहती है कि दूसरा वर यह है कि तापस वेश विशेष उदासी, चौदह वर्ष रामु वनवासी, कि तपस्वी के वेश में सांसारिक समस्त सुखों से विरक्त और मुनियों के समान चौदह वर्ष तक रामचंद्र वन में रहे। सुनि मृदु वचन भूप ही शोकु, शशिकर छुअत विकल जिमि कोकु। तुलसी कहते हैं कि कैकेयी के ये कोमल वचन सुनते ही राजा दशरथ के हृदय में ऐसा शोक हुआ जैसे चंद्रमा की किरणों के छूते ही चकवा व्याकुल हो जाता है।
आगे तुलसी लिखते हैं कि गयो सहमी नहीं कछु कही आवा, जनु सचान बन झपटे उलावा, विवरण भयो निपट नर पालू, दामिनी हनेउ मनऊ तरु तालु। कही आवा अर्थात कहते बना, सचान बाज, लावा अर्थात बटेर पक्षी, विवरण अर्थात विवर्ण अर्थात रंग उड़ना या कांतिहीन होना, दामिनी बिजली और तालु अर्थात ताड़ का पेड़। तुलसी कहते हैं कि गए सहमी नहीं कछु नहीं आवा, कि राजा डर गए और उनसे कुछ कहते नहीं बना। जनु सचान बन झपटे उलावा, मानो बाज वन में बटेर पर झपटा हो। और विवरण भयो निपट नर पालू, कि राजा के मुंह का रंग बिल्कुल उड़ गया। कैसे? दामिनी हनेउ मनहु तरु तालु, मानो बिजली ने ताड़ के पेड़ को मारा हो, अर्थात बिजली ताड़ के पेड़ पर गिर गई हो। उसी प्रकार राजा का मुख बिल्कुल विवर्ण हो गया, अर्थात उसके मुंह का रंग उड़ गया। माथे हाथ मूद दो लोचन, तनु धरि सोचु लाग जन सोचन, मोर मनोरथ सुर तरु फूला, फरत करिनी जिमि हतेउ समूला, अवध उजारी कीनी के केई, दीन सी अचल विपत्ति के नहीं। तनु धरी अर्थात शरीर धारण कर, सोचु लाग सोचने लगा, सोचन अर्थात सोच या चिंता, करिनी हथिनी, उजारी उजाड़ना, नेई नींव। तुलसी कहते हैं कि माथे हाथ मूदी दो लोचन, कि सिर पर हाथ रखकर और दोनों आंखें बंद करके, और तनु धरी सोचु लाग जनु सोचन, और राजा दशरथ इस प्रकार सोच करने लगे मानो सोच ही अर्थात चिंता ही शरीर धारण करके सोच रही हो। मोर मनोरथ सुरतरु फूला, दशरथ सोचते हैं कि मेरा मनोरथ रूपी कल्प वृक्ष फूल चुका था, और फरत करिन जिमे हतेउ समूला, और वह फलने ही वाला था कि कैकेयी रूपी हथिनी ने उसे जड़ से समूला, जड़ से उखाड़ फेंका। और अवध उजाड़ की कैकेयी, कैकेयी ने अयोध्या को उजाड़ दिया, और दीनसी अचल विपत्ति के नेई, और इसने अचल विपत्ति की नेई अर्थात नींव डाल दी। कवने अवसर का भयउ गयउ नारी विश्वास, जोग सिद्धि फल समय जिमी जति ही अविद्या नाश। दशरथ सोचते हैं कि कवने अवसर का भयउ, कि किस अवसर पर क्या हो गया, अर्थात क्या होना था और क्या हो गया।
गयो नारी विश्वास, स्त्री का विश्वास मेरा वैसे ही नाश हुआ जैसे जोग सिद्धि फल समय जिमी जति ही अविद्या नाश। कि जिस प्रकार योग की सिद्धि का फल मिलते समय योगी को अविद्या नष्ट कर देती है, उसी प्रकार इस स्त्री का विश्वास मेरा नाश हो गया। आगे तुलसी लिखते हैं कि यही विधि राव मन ही मन झांका, देखी कुभांति कुमति मन माखा, भरत किराउर पूत न होही, आने हूं मोल वैसाही की मोही। मतलब झांका अर्थात पछताने लगे या हाथ मलने लगे, कुभांति बुरा ढंग या रंग या बदला हुआ रूप, माखा क्रोध किया या क्रोधित हुई, मोही है वैसा ही खरीदा। तुलसी कहते हैं कि यही विधि राव मन ही मन झांका, देखी कुभांति कुमति मन माखा। कि राजा इस प्रकार मन ही मन पश्चाताप करने लगे और उनका यह है बदला हुआ रूप देखकर, कुढंग देखकर और दुर्बुद्धि कैकेयी मन में अत्यंत कुपित हुई और बोली, भरत की राउर पूत न होही, आने मोल बेसाही की मोही। क्या बोली कि क्या भरत आपके पुत्र नहीं है और क्या आप मुझे खरीद कर लाए हैं, अर्थात क्या मैं आपकी विवाहिता पत्नी नहीं हूं। जो सुनि सर्वस लाग तुम्हारे, काहे न बोलहूं बचन संभारे, देहु उतरु अनुकरहु कि नाही, सत्य संध तुम रघुकुल माही। सर्व अर्थात बाण, सत्यसंघ अर्थात प्रतिज्ञा पूरी करने वाले या सच्चे। कह के आगे कहती है जो सुनी सर्व अस लाग तुम्हारे, कि जो बात सुनते ही आपको बाण जैसी लगी, काहे न बोलो हूं वचन संभारे, तो फिर आप संभाल कर अर्थात सोच समझ कर बात क्यों नहीं बोलते। देहु तरु अनुकरऊं कि नाही, सत्य संध तुम रघुकुल माही। अब उत्तर दो या मना कर दो, सत्यसंध तुम रघुकुल माही, तुम तो रघुवंश में सत्य प्रतिज्ञा वाले हो ना, अर्थात तुम रघुकुल में सत्य प्रतिज्ञा करने वाले के रूप में प्रसिद्ध हो ना। Then कहूं अब जनि बरु देहु, तजहु सत्य जग अपजसु लेहु, और सत्य सराहि कहु बरु देना, जाने ले ही मागी चबेना। जनी अर्थात नहीं या मत, सराही प्रशंसा करके और जाने हो समझा था, then कहे हो अब जनिबर दे हो। कैकेयी आगे कहती है कि वर देने के लिए कहा था, अब मत दो। तजहु सत्य जग अब जस ले हो, और सत्य को छोड़ दो और संसार में कलंक लो या कलंक के भागी बनो, अपयश के भागी बनो। सत्य सराही कहे बरु देना और जाने ले ही मांगी चबेना। सत्य की तो बड़ी प्रशंसा करके और तुमने वर देने को कहा था और समझा था कि यह चबेना ही मांगेगी। शिवदधीच बलि जो कछु भाषा, तनु धनु तजो वचन पनु राखा, अति कटु वचन कहत के केई, मानहु लोन जरे पर दे। मित्रों, भाषा अर्थात कहा, पनु प्रण या प्रतिज्ञा, कटु कड़वी कठोर, लोन नमक, लोन जरे पर देई अर्थात जले पर नमक देना या नमक छिड़कना, अर्थात दुखी को और दुखी करना। कैकेयी कहती है कि शिव दधीच बलि जो कछु भाषा, तनु धनु तजो वचन पनु राखा। कि शिवी दधीची बलि आदि राजाओं ने जो कुछ कहा, उन्होंने शरीर और धन दोनों को छोड़ दिया, किंतु अपनी बात की प्रतिज्ञा को रखा। और इस प्रकार अति कटु वचन कहती कैकेयी, मानहु लोन जरे पर देई। और इस प्रकार कैकेयी अत्यंत कड़वी बात कह रही है, मानो जले पर नमक छिड़क रही है। मित्रों, यहाँ शिवी, दधीची और बलि की बात का उल्लेख किया गया है। शिवी की बात की जाए तो ये काशी के बड़े ही दयालु और धर्मात्मा राजा थे। एक बार इन्होंने सौ यज्ञ करने का निश्चय किया। जब ये यज्ञ कर रहे थे, कुछ यज्ञ पूर्ण कर चुके थे, तब देवराज इंद्र को यह भय हुआ कि कहीं ये मेरे ही पद का अधिकारी ना बन जाए, और इसलिए वे अग्नि को कबूतर और स्वयं बाज बन करके और यज्ञ में विघ्न डालने गए। कबूतर त्राहिमाम त्राहिमाम करता हुआ, रक्षा करो रक्षा करो कहता हुआ राजा की गोद में जा गिरा और बाज भी पीछे ही आ लगा और कहने लगा, राजन यह मेरा आहार है, आप इसे मुझे दीजिए, नहीं तो मैं भूखा मर जाऊंगा और आपको पाप लगेगा। इस पर राजा ने शरणागत के बदले अपने शरीर का मांस देना स्वीकार किया, किंतु कबूतर को बाज के हवाले नहीं किया। राजा कबूतर को तराजू के एक पलड़े पर रख करके और दूसरे पलड़े पर अपना मांस काट काट कर रखने लगे, परंतु कबूतर का पलड़ा भारी होता चला गया और इस पर वे स्वयं पलड़े पर जा बैठे। बस उसी समय विष्णु भगवान ने प्रकट होकर उनकी बांह पकड़ ली और उन्हें अपने लोक को भेज दिया।
दूसरी कथा यहाँ पर दधीची की आई है। मित्रों, राजर्षि दधीची की जो कथा प्राचीन धर्म पुस्तकों में मिलती है, उसके अनुसार इंद्र ने जब त्वष्टा के पुत्र विश्वरूप का निधन किया, तब त्वष्टा ने तब त्वष्टा ने क्रोधित होकर वृत्र नामक असुर को उत्पन्न किया। उसमें अपार बल विक्रम था। वह देवताओं को युद्ध में हराने और नाना प्रकार से पीड़ित करने लगा, प्रताड़ित करने लगा। देवता इकट्ठे होकर के और नारायण के पास गए और उनकी स्तुति करने लगे। नारायण ने दर्शन दिए और कहा कि तुम लोग घबराओ मत, मैं एक युक्ति बताता हूं और जिसके अनुकूल कार्य करने से तुम असुर को मार सकोगे। दधीची बड़े तपस्वी और धर्मात्मा पुरुष हैं। वे शुद्ध और निर्विकार ब्रह्म को जान चुके हैं। उनसे उनका शरीर मांगो और जब वे अपना शरीर दे दें तब विश्वकर्मा उनकी हड्डियों से वज्र नामक एक शस्त्र बना देंगे, जिससे तुम वृत्रासुर का सिर अलग करने में समर्थ हो जाओगे। देवताओं ने वैसा ही किया और दधीचि मुनि की हड्डियों से बने वज्र से वृत्रासुर राक्षस मारा गया। अगली कथा है बलि की। मित्रों, बलि प्रहलाद के पौत्र और विरोचन के पुत्र थे। असुर कुल में उत्पन्न होकर भी बड़े ही धर्मात्मा और दानी थे। इनके ऐश्वर्य और प्रबल प्रताप से इंद्र भयभीत हो गया। इंद्र ने सोचा कि कहीं यह मेरे पद को न ले ले और इसलिए सब देवताओं को साथ लेकर के नारायण की शरण में जाकर स्तुति करने लगे। नारायण ने कहा कि हे देवताओं, मैं कश्यप की स्त्री अदिति के गर्भ से उत्पन्न होकर शीघ्र ही तुम्हारा कष्ट दूर करूंगा। नारायण ने बौने के रूप में जन्म लेकर बलि की यज्ञशाला में जाकर और तीन पग भूमि मांगी। बलि और अधिक देना चाहता था, किंतु जब उन्होंने तीन ही पग भूमि लेने का हठ किया तब उसने तीन पग भूमि संकल्प कर दी और इसके बाद भगवान वामन से विराट रूप में आ गए और दो पग में उन्होंने सारा साम्राज्य नाप लिया और तीसरे के लिए स्थान नहीं रहा। तब बलि ने अपना शरीर नपवा दिया और इस प्रकार बलि से समस्त पृथ्वी लेकर इंद्र को दे दी और भगवान ने बलि को पाताल का राजा बनाया और स्वयं रोज उसे इसी रूप में दर्शन देने का वचन देकर अंतर्धान हो गए। तो इस प्रकार कैकेयी शिवी, दधीची और बलि की बात कहकर के राजा दशरथ से कहती है कि शिवी, दधीची और बलि आदि राजाओं ने जो कुछ कहा, उन्होंने शरीर और धन दोनों को छोड़ दिया, किंतु अपनी बात की प्रतिज्ञा को रखा। तुलसी आगे लिखते हैं कि धर्म धुरंधर धीर धरी नयन उघारे राय, सिर धुनि लीन उसास असी मारे सी मोहि उठाए। धुरंधर अर्थात धुरी को धारण करने वाला या भार उठाने वाला।
उघारे खोले, उसास लंबी सांस, उठाए बुरा स्थान। तुलसी कहते हैं कि धर्म धुरंधर धीर धरी नैन उघारे राय, कि धर्म की धुरी को धारण करने वाले राजा दशरथ ने धीरज धरकर आंखें खोली और सिर धुन लीन उसास असी मारे सी मोह उठाए, और आंखें खोलकर सिर धुनकर तथा लंबी सांस लेकर कहा कि इसने इस प्रकार मुझे कठोर मारा, गलत जगह मारा, बुरे स्थान पर मारा। आगे दीखी जरत रिस भारी, मनहु रोस तरवारी उघारी, मुठी कुबुद्धि धार निठुराई, धरी कुबरी सान बनाई। रिस अर्थात क्रोध, रोष क्रोध, उघारी अर्थात नंगा या म्यान से बाहर, सान अर्थात सिल्ली या वह पत्थर जिस पर अस्त्र तेज किए जाते हैं। तुलसी कहते हैं कि आगे दीखी जरत रिस भारी, मनोह रोष तरवारी उघारी। कि राजा ने केकई को सामने ही अत्यंत क्रोध से जलते हुए देखा, मानो वह क्रोध रूपी नंगी तलवार हो। और मूठ कुबुद्धि धार निठुराई, धरी कुबरी सान बनाई। उसकी तलवार की मूठ तो कुबुद्धि है और निष्ठुरता उसकी धार है, और वह कुबरी रूपी सान पर अच्छी तरह से तेज की हुई है। लखी महीप कराल कठोरा, सत्य के जीवन ले ही मोरा, बोले राव कठिन करी छाती, बानी सविनय तासु सुहाती। लखी अर्थात देखा, महीप राजा, छाती अर्थात हृदय, बानी वाणी या बात, सविनय नम्रता के साथ, सुहाती अच्छी लगने वाली। लखी महीप कराल कठोरा, सत्य की जीवन ले ही मोरा। तुलसी कहते हैं कि राजा ने उसे अत्यंत भयानक और कठोर देखा और सोचा कि क्या यह सचमुच ही मेरा प्राण लेगी। बोले राव कठिन करी छाती, बानी सविनय तासु सुहाती। राजा अपना हृदय कड़ा करके और नम्रता पूर्वक उसे अच्छी लगने वाली बात बोले। क्या बोले? प्रिया वचन कहे कह सी कुभांति, धीर प्रतीति प्रीति करी हाथी, मोरे भरत राम दुई आखी, सत्य कहूं करी शंकर साखी। हाथी अर्थात नष्ट या दूर, शंकर, शंकर जी, साखी, साक्षी या गवाह। दशरथ कहते हैं कि प्रिया बचन कस कहस को भांति, भीर प्रतीति प्रीति करी हाथी। कि हे प्यारी, डर, विश्वास और प्रेम को नष्ट करके ऐसे बुरे वचन किस प्रकार कह रही हो। भीर प्रतीति प्रीति करी हाथी, भीर अर्थात डर, प्रतीति विश्वास, प्रीति प्रेम, हाथी नष्ट करके, कि डर, विश्वास और प्रेम को नष्ट करके हे प्रिया ऐसे वचन, ऐसे बुरे वचन किस प्रकार कह रही हो। मोरे भरत राम दुई आखी, सत्य कहूं करि शंकर साखी। मैं शंकर जी को साक्षी मान करके और सत्य कह रहा हूं क्या कि मेरे तो भरत और राम दोनों आंखें हैं, अर्थात दोनों एक ही समान हैं। अवश्य दूत में पटी भ्राता, ए ही बेग सुनत दो भ्राता, सुदिन सोधि सब साज सजाई, देव भरत कहूं राजू बनाई। तो दो भ्राता अर्थात भरत और शत्रुघ्न सोधी खोज कर या निश्चय करके दशरथ कहते हैं कि अवश्य दूत में पठियुब भ्राता, कि मैं सवेरा होते ही अवश्य दूत भेज दूंगा, और ऐ ही बेग सुनत दो भ्राता, और दोनों भाई मेरा बुलावा सुनते ही शीघ्र आ जाएंगे। और सुदिन सोधि सब साजु सजाई, देव भरत कहूं राजु बजाई। और फिर शुभ दिन निश्चय करके और सब तैयारी करके मैं डंका बजा करके और भरत को राज्य दे दूंगा। लोभुन राम ही राजु कर, बहुत भरत पर प्रीति, मैं बड़ छोट विचारी जिए, करत रहे नृप नीति। दशरथ कहते हैं कि लोभुन राम ही राजु कर, बहुत भरत पर प्रीति, कि राम को तो राज्य का तनिक भी लोभ नहीं है और उसका प्रेम भरत पर बहुत है, और मैं बड़े छोट विचार जिए, करत रहे नृप नीति। मैं तो बड़े छोटे का विचार करके और नृप नीति अर्थात राजनीति का पालन कर रहा था। राम सपत सत कहूं सुभाऊ, राम मातु कछु कहेउ न काऊ, मैं सब कीन तो ही बिनु पूछे, तेहि ते परेउ मनोरथ छूछे। तो छूछे अर्थात खाली या व्यर्थ। दशरथ कहते हैं कि राम सपत सत कहूं सुभाऊ, राम मातु कछु कहेउ न काऊ। मैं राम की सौ सौगंध खाकर स्वभाव से ही अर्थात स्वाभाविक रूप से ही, छल कपट से नहीं, मैं स्वाभाविक रूप से ही कहता हूं कि राम की माता ने मुझसे कभी कुछ नहीं कहा। राम मातु कछु कहे न काऊ, और मैं सब कीन तो ही बिनु पूछे, तेहि ते परे मनोरथ छूछे। मैंने तुमसे बिना पूछे ही यह सब किया और इसलिए ये मेरा मनोरथ जो था वो खाली चला गया।
ऋषि परिहरु अब मंगल साजू, कछु दिन गए भरत जुबराजू, एक ही बात मोहि दुख लागा, बर दूसर असमंजस मांगा। दशरथ कहते कि ऋषि परिहरु अब मंगल साजू, अब क्रोध छोड़ दो और मंगल साज करो। और कछु दिन गए भरत युवराजू, कुछ ही दिनों बाद भरत युवराज हो जाएंगे। और एक ही बात मोहि दुख लागा, किंतु तुम्हारी एक बात का मुझे अत्यंत दुख है। क्या? बर दूसर असमंजस मांगा, कि दूसरा वर तुमने बड़े ही असमंजस का मांगा है। अजहु हृदय जरत ते ही आंचा, रिस परिहास की सांचे सांचा, कहूं त जिरोस राम अपराधु, सबको कहई राम सुठी साधु। मित्रों, आंचा अर्थात गर्मी या ताप, सुठी सुंदर या अच्छा। दशरथ कहते हैं कि अजहु हृदय जरत ते ही आंचा, तुम्हारे उस दूसरे वर की आंच से मेरा हृदय अभी तक जल रहा है। रिस परिहास की सांचे सांचा, तुम्हारा यह हंसी का क्रोध है या सचमुच ही सत्य है? तुम ये जो क्रोध कर रही हो वो हंसी में अर्थात मजाक में कर रही हो या सचमुच ही तुम सत्य में ही क्रोध कर रही हो? कहु तजी रोसु राम अपराधु, सबको कहे राम सुखी साधु। क्रोध छोड़कर राम का अपराध तो बताओ। राम को तो सभी सुंदर साधु पुरुष कहते हैं। और तुहू सराहसी करसि सनेहु, अब सुनि मोहि भयउ संदेहु, जासु सुभाव अरहि अनुकूला, सो किमि करहि मातु प्रतिकूला। कि तुहू सराहसी करे सनेहु, कि तू भी तो उनकी प्रशंसा करती है और उन पर स्नेह करती है। अब सुनि मोहि भयउ संदेहु, किंतु अब तुम्हारी बातें सुनकर मुझे संदेह हुआ है। क्या? कि जासु स्वभाव अरिहि अनुकूला, सो किमि करहि मातु प्रतिकूला। कि जिसका स्वभाव शत्रु के भी अनुकूल है वह माता के प्रतिकूल कार्य कैसे कर सकता है। प्रिया हास रिस परिहरहि, मांगु विचारि विवेकु, जही देखा अब नयन भरी भरत राज अभिषेक। दशरथ कहते कि प्रिया हास रिस परिहरहि, मांगु विचारि विवेक। कि हे प्यारी, ये हंसी अर्थात मजाक का क्रोध छोड़कर और विवेकपूर्ण सोच समझ करके और वर मांगो, जिससे जही देखा अब नयन भरी भरत राज अभिषेक, जिससे मैं भी अब भरत का राज तिलक आंख भर कर देख सकूं। तुलसी आगे लिखते हैं कि जियई मीन बरु बारी बिहीना, मनि बिनु फनिकु जिये दुख हीना, कहूं सुभाव न छलु मन माही, जीवन मोर राम बिनु नाही। कि जिये मीन बरु बारी बिहीना, कि मछली जिस प्रकार बारी अर्थात जल के बिना जीती रहे और मणि बिनु फनिकु जिए दुख दीना। फनिकु अर्थात सांप, और सांप भी बिना मणि के भले ही दुखी और दीन होकर जीता रहे, किंतु कहूं सुभाव न छलु मन माही, जीवन मोर राम बिनु नाही। किंतु मैं निष्कपट मन से और निष्कपट स्वभाव से यह कह रहा हूं कि मेरा जीना राम के बिना नहीं हो सकता। भले ही मछली जल के बिना जीती रहे और सांप बिना मणि के जीता रहे, लेकिन मैं निष्कपट मन से, निष्कपट भाव से यह बात कहता हूं कि मेरा जीवन राम के बिना नहीं हो सकता। और इसलिए आगे कहते हैं, दशरथ के समुझ देखु जिय प्रिया प्रवीणा, जीवन राम दरस आधीना, सुनि मृदु बचन कुमति अति जरई, मनहु अनल आहुति घृत परे। दशरथ कहते हैं कि समुझ देखु जिय प्रिया प्रवीणा, जीवन राम दरस आधीना। की है चतुर प्रिय, प्रिया प्रवीणा चतुर प्रिय, तुम अपने हृदय में विचार करके देख लो और मेरा जीवन राम दरस आधीना है, अर्थात राम के दर्शन के ही अधीन है। तुलसी कहते हैं कि सुनि मृदु बचन कुमति अति जरई, मनहु अनल आहुति घृत परे। कि ये कोमल वचन सुनकर वह दुर्बुद्धि के कई अत्यंत जल रही है, अर्थात और भी क्रोधित हो रही है। मनहु अनल आहुति घृत परई, मानो अग्नि में घी की आहुति पड़ रही है। कहें करहु किन कोटि उपाया, इहाँ न लागी राहुरी माया, देहु कि लेहु अजसु करी नाही, मोहिन बहुत प्रपंच सुहाई। वह कहती है कि तुम करोड़ों उपाय क्यों न कर लो, कहें करहु किन कोटि उपाया, तुम करोड़ों उपाय क्यों न करो, यहाँ न लागी ही राहुरी माया, तुम्हारी माया यहाँ नहीं लगने वाली, अर्थात यहाँ नहीं चलने वाली। देहु कि लेहु अजसु करी नाही, मोहिन बहुत प्रपंच सुहाई। या तो दोनों वरदान दो या मत दो और मना करके कलंक को ले लो, पर मुझे बहुत प्रपंच अच्छा नहीं लगता। राम साधु तुम साधु सयाने, राम मातु भली सब पहचाने, जस कौशला मोर भलता का, तस फल उन्हीं देहु करी साका। कहती है कि राम साधु हैं और आप सयाने साधु हैं, अर्थात चतुर साधु हैं, और राम मातु भली सब पहचाने, और राम की माता भी अच्छी हैं, मैंने सबको पहचान लिया। और आगे वह कहती है कि जस कौशला मोर भलता का, तस फल उन्हीं देव करी साका। कि कौशल्या ने जैसी मेरी भलाई सोची है वैसा ही फल मैं उन्हें साका करके दूंगी। होत प्रात मुनि बेस धरी, जोन राम बन जाहे, मोर मरन राउर अजस, नृप समुझिय मन माहे।
वह कहती है कि होत प्रात मुनि बेस धरी जोन राम मन जान, कि सुबह होते ही, सवेरा होते ही मुनि का वेश धारण करके यदि राम वन को नहीं जाते तो हे राजन मोर मरन राउर अजस नृप समुझिय मन माही। हे राजन, ये निश्चय अपने मन में समझ लेना कि मेरा मरण और आपका कलंक दोनों एक साथ होंगे। अस कहीं कुटिल भई उठी ठाड़ी, मानहु रोष तरंगिन बाढ़ी, पाप पहाड़ प्रकट भई सोई, भरी क्रोध जल जाए न जोई। तुलसी लिखते हैं कि अस कहीं कुटिल भई उठी ठाड़ी, मानहु रोष तरंगिन बाढ़ी, कि ऐसा कहकर वह दुष्ट कैकेयी उठ खड़ी हुई, मानो रोष तरंगिनी अर्थात क्रोध की नदी उमड़ आई हो, और पाप पहाड़ प्रकट भई सोई, भरी क्रोध जल जाए न जोई। और वह नदी मानो पाप पहाड़ अर्थात पाप के पहाड़ से प्रकट हुई है, और भरी क्रोध जल जाए न जोई, और क्रोध रूपी जल से भरी हुई है जिसे जोई अर्थात देखे नहीं बनता। दो बर कूल कठिन हट धारा, भंवर कुबरी बचन प्रचारा, ढाहत भूप रूप तरु मूला, चली विपति बारिधि अनुकूला। दो बर कूल कठिन हट धारा, दोनों वरदान उसके दोनों कूल अर्थात किनारे हैं। वो दोनों वरदान उस नदी के दो किनारे हैं। और कठिन हट धारा, और कैकेयी का कठिन हट उसकी धारा है, और भंवर कुबरी बचन प्रचारा, और उस कुबरी की बातों की प्रेरणा उसमें उठने वाला भंवर है। और ढाहत भूप रूप तरु मूला, चली विपत्ति बारिधि अनुकूला। और वह अर्थात क्रोध रूपी वह नदी राजा रूपी वृक्ष को जड़ से भूप रूप तरु मूला ढाहत अर्थात राजा रूपी वृक्ष को जड़ से नष्ट करती हुई, और चली विपत्ति बारिधि अनुकूला, विपत्ति रूपी बारिधि अर्थात विपत्ति रूपी समुद्र की ओर वह नदी राजा रूपी वृक्ष को जड़ से नष्ट करती हुई चली जाती है। लखी नरेश बात पूरी साची, तिय मिस नीचु शीस पर नाची, और गही पद विनय कीन बैठारी, जनि दिनकर कुल होसी कुठारी। तुलसी कहते हैं कि लखी नरेश बात पूरी सांची, कि राजा ने देखा कि इसकी बातें सब सत्य हैं, और तिय मिस नीचु शीस पर नाची, कि तिय मिस अर्थात इस स्त्री के बहाने नीचु अर्थात मृत्यु सिर पर नाच रही है, शीस पर नाची, और गही पद विनय कीन बैठा। और तब उन्होंने गही पद अर्थात चरण पकड़कर उसे बैठाया, कीन बैठारी जन दिन कर कुल होसी कुठारी, और कहा कि हे कैकेयी, तू दिनकर कुल अर्थात सूर्यवंश रूपी वृक्ष के लिए कुठारी अर्थात कुल्हाड़ी ना बन। मागु माथ अबही देव तो ही, राम विरह जनि मारसी मोही। राखु राम कहूं जहित ही भांति, नाहित जरि जन्म भरी छाती। दशरथ कहते हैं कि मेरा सिर मांग ले, मागु माथ मेरा सिर मांग ले, अब ही देऊ तो ही मैं तुझे अभी दे दूं। और राम विरह जनि मारसी मोही, किंतु राम के वियोग में मुझे मत मार। और राखु राम कहूं जहित ही भांति, नाहित जरि ही जन्म भरी छाती। कि जिस प्रकार से भी हो राम को अयोध्या में रख ले, नहीं तो जन्म भर तेरी छाती जलती रहेगी। तुलसी लिखते हैं कि देखी व्याधि असाध नृपु, परे उधरनि धुनि माथ, कहत परम आरत बचन राम राम रघुनाथ। कि राजा ने देखा कि रोग असाध्य है, देखी व्याधि असाध नृपु, राजा ने इस रोग को असाध्य देखकर परे उधरन धुनि माथ, कहत परम आरत बचन राम राम रघुनाथ। अत्यंत दुखपूर्ण वचनों से हे राम हे राम हे रघुनाथ कहते हुए धुनि माथ अर्थात सिर पीट पीट कर, सिर पीटते हुए पृथ्वी पर गिर पड़े, परे उधरनी पृथ्वी पर गिर पड़े। तुलसी आगे लिखते हैं कि व्याकुल राव शिथिल सब गाता, करि निकलप तरु मनहु निपाता, कंठ सूख मुख आव न बानी, जनु पाठीनु दीन बिनु पानी। तुलसी कहते हैं कि व्याकुल राव शिथिल सब गाता, कि राजा व्याकुल हो गए और उनका गाता अर्थात उनका शरीर सब गाता समस्त शरीर सुस्त पड़ गया। करिनी कल्प तरु मनहु निपाता, मानो करिनी अर्थात हथिनी ने कल्प वृक्ष को कल्पतरु कल्प वृक्ष को निपाता अर्थात नष्ट कर दिया हो। कंठ सूख मुख आव न बानी, उनका गला सूख गया और मुंह से बात नहीं निकल रही। जनु पाठीनु दीन बिनु पानी, मानो पानी के बिना पाठीन नामक मछली दुखी हो गई हो अर्थात तड़प रही हो। पुन कह कटु कठोर कैकेयी, मनहु धाय महु माहुर देई। जो अंतहु अस करतबु रहेउ, मागु मागु तुम कहि बल कहेउ। तुलसी लिखते हैं कि फिर कैकेयी पुन कह कटु कठोर कैकेयी, कैकेयी फिर कड़वे और कठोर वचन कहने लगी। मनहु घाय महु माहुर देई, मानो घाव में जहर भर रही हो। क्या कहती है कैकेयी कि जो अंतहु अस करतबु रहेउ, मागु मागु तुम के ही बल कहो। यदि अंत में तुम्हें ऐसा ही करना था तो तुमने मांग मांग किसके बल पर कहा था, किस बल पर कहा था। दुई की होई एक समय भुआला, हसब ठठाई फुलाउ बगाला, दानि कहाउब अरु कृपनाई, होई की खेम कुशल रोताई।
कैकेयी कहती है कि दुई की होई एक समय भुआला, हसब ठठाई फुलाए उबगाला। कि हे राजन, ठहाका मारकर हंसना, हसब ठठाई ठहाका मारकर हंसना, और फुलाओ गाला और गाल भी फुलाए रखना, क्या दुई की होई एक समय भुआला, क्या ये दोनों कार्य एक साथ हो सकते हैं? अर्थात कौन से कार्य? दानी कहाओ अरु कृपनाई, होई की खेम कुशल रोताई। कि दानी भी कहलाना और कंजूसी भी करना, क्या स्वामित्व में भी क्षेम कुशल रह सकती है? अर्थात स्वामी या मालिक हर हाल में निंदा और शत्रुता का पात्र बना रहता है। अथवा रौताई अर्थात युद्ध में भी कभी कुशल क्षेम रह सकती है क्या? यानी युद्ध में तो हर हालत में चोट खानी ही पड़ेगी। छाड़ऊ वचनों की धीरज धरऊ, जनी अबला जिमि करुणा करऊ। तनुतीय तनय धाम धनु धरनी, सत्य संध कहूं तृण समवर्णी। क्या क्या कहती है कि छाड़ऊ वचनों की धीरज धरऊ, कि या तो बात छोड़ दो या धीरज धरो। जनी अबला जिमि करुणा करहूं, स्त्री के समान इस तरह विलाप मत करो। तनु तीय तनय धाम धनु धरनी, कि शरीर, स्त्री, पुत्र, घर, धन और पृथ्वी, ये सब सत्य संग कहूं तृण समवर्णी, ये सब सत्य प्रतिज्ञा के लिए अत्यंत तुच्छ कहे गए हैं, तिनके के समान कहे गए हैं, तृण समवर्णी वर्णी वर्णन किए गए हैं, कहे गए हैं। और मरम बचन सुनि राव कहे, कहु कछु दोष न तोर, लाग्यो तो ही पिशाच जिमि कालु कहावत मोर। तुलसी कहते हैं कि मरम वचन सुनि राव कहे, कहु कछु दोष न तोर, कि कैकेयी के हृदय विदारक वचन सुनकर राजा ने कहा, क्या कछु दोष न तोर, कि इसमें तेरा कोई दोष नहीं है। लागे हो तो ही पिशाच जिमि कालु कहावत मोर, मेरा काल भूत होकर के और तुझे लग गया है और वही तुझसे यह सब कहला रहा है। दशरथ आगे कहते हैं कि चहत न भरत भूपत ही भोरे, विधि बस कुमति बसी जिय तोरे। सो सबु मोर पाप परिणामु, भयो कुठाहर जही विधि बामु। कि चहत न भरत भूपत ही भोरे, कि भरत तो भोरे अर्थात भूल कर भी भूपत ही अर्थात राजपद नहीं चाहते।
विधि बस कुमति बसी जिय तोरे, विधि बस अर्थात होनहार के वश तेरे ही हृदय में यह है, कुमति अर्थात दुर्बुद्धि आवसी है। सो सब मोर पाप परिणामो, भयो कुठाहर जेह विधि बामो। और यह सब मेरे ही पापों का फल है, और जिसके कारण भयो कुठाहर जहि विधि बामू, जिसके कारण कुछ समय ही विधि अर्थात ब्रह्मा टेढ़े हो गए, उल्टे हो गए। सुबस बसे ही फिर अवध सुहाई, सब गुण धाम राम प्रभुताई, करे हैं भाई सकल सेवकाई, होई ही तिहु पुर राम बड़ाई। सुबस बसे ही फिर अवध सुहाई, दशरथ कहते हैं कि तुम्हारी उजाड़ी हुई सुंदर अयोध्या स्वेच्छा से फिर बस जाएगी, और सब गुण धाम राम प्रभुताई, और समस्त गुणों के घर श्री राम का उस पर आधिपत्य होगा। करी ही भाई सकल सेवकाई, होई ही तिहु पुर राम बड़ाई। और सभी भाई उनकी सेवा करेंगे और तीनों लोक में राम की बड़ाई होगी। तोर कलंक मोर पछिताऊ, मुए हुन मिटे हिन जाए ही काऊ। अब तो ही नीक लाग कर सोई, लोचन ओट बैठो मुख गोई। तोर कलंक मोर पछिताऊ, किंतु तेरा कलंक और मेरा पछतावा, मुए हो न मिटे ही, मरने पर भी नहीं मिटेगा, और न जाए ही काऊ, और किसी प्रकार नहीं जाएगा। और अब तो ही नीक लाग करू सोई, अब तुझे जो अच्छा लगे वही कर। लोचन ओट बैठ मुंह गोई, मुंह छिपा कर मेरी आंखों की आड़ में जा बैठ, अर्थात तू यहां से हट जा। जब लगी जियो कहूं कर जोरी, तब लगी जनी कछु कहसी बहोरी। फिर पछिते हसी अंत अभागी, मारसी गाय नहारू लागी। जब लगी जियो कहूं कर जोरी, मैं हाथ जोड़कर कहता हूं कि जब तक मैं जीता हूं तब तक, तब लगी जनी कछु कहसी बहोरी, तब तक फिर कुछ मत कहे। फिर पछिते हसी अंत अभागी, हे अभागी अंत में फिर तू पछताएगी। मारसी गाय नहार लागी, तू सिंह के लिए गाय को मार रही है। नहारू सिंह या शेर, तू सिंह के लिए गाय को मार रही है, अतः तू अंत में पछताएगी। पर राव कहीं कोट विधि, काहे करसि निदानो। कपट सयाने न कहत कछु, जागति मन हूँ मसान। तुलसी कहते हैं कि परे राव कहीं कोटि विधि, काहे करसि निदान।
कि राजा करोड़ों प्रकार से समझाकर और यह कहकर कि तू क्यों सर्वनाश कर रही है, और ऐसा कहते हुए वे पृथ्वी पर गिर पड़े। कपट सयाने न कहती कछु, जागति मनहु मसान। किंतु कपट करने में सयानी अर्थात कपट करने में चतुर कैकेयी कुछ बोली नहीं, मानो शव सिद्ध कर रही हो। जागति मसानो अर्थात मसान जगाना या मुर्दा सिद्ध करना, शव सिद्ध करना। तो मित्रों, आज के लिए इतना ही। शेष कथा की चर्चा हम अगले वीडियोज में करेंगे। तब तक के लिए यदि आपको हमारा यह प्रयास पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ साझा करें। पी डी एफ तथा अन्य सहायता के लिए हमसे टेलीग्राम पर जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भविष्य के सभी वीडियोज की सूचना अपने तक सबसे पहले पहुंचाने के लिए घंटी वाला बटन दबाएं और देखते रहें Baatein sahitya ki. धन्यवाद।